लोक सबा चोना नू मुख राख देया काली दल दे परदा आनते पंजाब दे साब का उपमुख मांतरी सक्वीर सिंग बादल अज दपहर फलॉर विखे रैली नू संबोधन कारन पहुंच रहे हन। इस रैली नू लेके सारियां त्यारियां मकमल हो चुकी हन। जिस दी जानकारी हलका फलॉर देवदाइक बलदेव सिंग खेरा ने मीडिया नू दिती। इस मौके खेरा ने पंजाब दी कांगरस सरकारते वर्दियां केहा कि कैप्टन ने वोटां विले बहुत सारे बादे कीते सन पर पूरा एक वी नहीं कीता। उन्हा केहा कि पंजाब बीच हर वर्ग कांगरस तो तांगा गया है जिसकान लोग उन्नी वही नू होन जा रहे हैं लोग सब चोना विच कांगरस नू बोट ना पाके कांगरस नू सबग स्खोन गे। करोड़ दी पूरान कर जामाफी भी सी दो साल हो गया है कोई ड्वेलमेंट नहीं जिडे कम काली दल बीजेपी दी सरकार ने शूरू की ते उत्वे खड़े हैं जिडियां ग्रांट से काली दल बीजेपी दीतियां कि एंसी उना नू इनने रुक्या होया होते रोक लाई हो कि आधियाय उननूं स्पीड ब्रेक्ड ब्रेका लॉन तो बिना होगों कुछ निए जासे फिर इते जड़ाएढ गल करदे सी कुर कर देसी रेत अफ़ीक्ड देखो दोसी वह और अधिया आधिया गलाया कर देखुंद और आज क्योंकि थे श्रोमनी काली दल दी रेली है सदा सुखवी सिंग बादल साभे थे पहुंच रहा है और मैं समय दा जड़े लोक स्ताय होए ने जड़े दो साल पहला सोच दे सी कि को पंजाब किसे बुलंदियां दे जाओगा वो उननी तरीक नूं इना नूं जड़ा ह चौधरी संतोक सिंग ले मारी गाल है अते नाल ही चौधरी ने एक एक गन्ना पिंड़े उनना लोका नी बेजती किती है जिना ने चौधरी नों बोटा पागे जिताया सी जिए तुसी ओधे ड्वेलमेंट नहीं भी काने सी तयाना नूं नहीं सीकना चाहिए था और यह उना लोकां देली उस पेंड़े तोहीन है और जिदो इनननू पता लगा जिदोंने मैसूस कीता बे मेरे कुलों यह गल्त कहा हो गया वे मेनों नहीं सीकना चाहिए था कल फि भी कीती है और उसे काटा भी कीता है और ओनली टैम देविच मैं मन्दा वे यह लोग जड़ाया हो इनननू जड़ा सबक जरूर सखोंगे और दो साल पहला जड़ा चूट बोल्या ओधली पंजाब दे लोग बड़े काले या मतलब कॉंग्रस नूदा सही शीशा दखों ल अपना यूटूब चैनल सांच टिवी